हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamlesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स मैं आज आप लोग इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं आईटीआई परीक्षा 2020 के बारे में, जो कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो परीक्षा है आईटीआई trade practical का फ्रेंड्स आप लोगों का हो रहा है। तो फ्रेंड्स आईटीआई 2nd year का जो practical का एग्जाम है वो आप लोगों का किस प्रकार रहेगा, कैसे क्वेश्चन आएंगे, और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और आप लोग अपने practical के एग्जाम में practical को किस प्रकार लिखेंगे अपने कॉपी पे मैं यह भी आप लोगों को बताऊंगा, और अपने वर्कशॉप में किस प्रकार practical को करेंगे, ये सब फ्रेंड्स मैं आप लोगों को एकदम सही जानकारी के साथ आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखना है, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग एक लाइक कर लें, और हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, और उसे दबा लीजिएगा और घंटी वाला आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। और फ्रेंड जैसे ही मैं आप लोगों को स्टडी का वीडियो लाऊंगा तो आपका उसको नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप लोगों को स्टडी करके अच्छी तैयारी कर लेना है, ताकि आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो और अपना एग्जाम आसानी से दे पाएंगे। तो फ्रेंड्स आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक practical को यहाँ पर बताने वाला हूँ, जो कि ऐसे ही practical आपको अपने एग्जाम में लिखना है। और फ्रेंड्स ऐसे ही आपका क्वेश्चन आता है। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों का ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो आप लोग इसे फटाक से कर दीजिएगा, टाइम ना वेस्ट किए। तो फ्रेंड्स आपको किस प्रकार लिखना है अपने कॉपी पर, तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले उद्देश्य, जिसे आप लोग ऑब्जेक्ट या फिर एम बोलते हैं, वही आपका उद्देश्य रहता है। जो कि फ्रेंड्स आपका जो practical आता है आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है practical का, वही आप लोगों का ऑब्जेक्ट उद्देश्य रहता है। तो उसको सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने कॉपी में उद्देश्य को लिख लेना है, यानी ऑब्जेक्ट को लिख लेना है, जो कि आपका यहाँ पे ऑब्जेक्ट उद्देश्य दिया गया है। लो टेंशन, जिसे आप लोग शॉर्टकट में एलटी बोलते हो, तो लाइन पर बस बार तथा बस युग्मक को लगाना। जैसा कि फ्रेंड सबसे पहले आप लोग practical को पढ़िए, लो टेंशन यानी जिसे आप लोग एलटी बोलते हैं शॉर्टकट में, तो लो टेंशन लाइन पर आपको बस बार और बस युग्मक को लगाना है, सेम फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपका इसके बाद उद्देश्य को लिखने के बाद आपको यहाँ पर परिचय, जिसे आप लोग इंट्रोडक्शन बोलते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आपका जो practical आपको करना है उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर नॉलेज लिख देना है, जो कि यहाँ पर देख पा रहे हैं परिचय इंट्रोडक्शन में दिया गया है। Low tension LT, low tension LT, जिसे आप लोग एलटी यानी शॉर्ट नेम ये है, इसका फुल फॉर्म होता है लो टेंशन। लाइनें क्षमता के अनुसार 1000 वोल्ट तक के लिए प्रयोग की जाती है। इन लाइनों से लाइट व पावर सर्किट के लिए बस बार से संयोजन किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आपको परिचय लिख देना है अपने practical का। इसके बाद आपको आवश्यक उपकरण और सामग्री, इसेंटियल अप्रेंटिस मटेरियल आपको लिखना है यहाँ पर, जो कि फ्रेंड्स आपको आवश्यक सामग्री एवं उपकरण आपको लिखना है किस प्रकार। तो फ्रेंड्स मैं इस पर वीडियो बनाया हूँ, आपको किस प्रकार लिखना है तो फ्रेंड्स आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से जाकर देख सकते हैं। जो कि आपको बहुत ही बारीकी से मैं बताया हूँ कि आप लोग किस प्रकार आवश्यक सामग्री को लिखेंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपका लिखा गया है कॉम्बिनेशन प्लायर, इसके बाद पेचकस, हथौड़ी, स्पैनर सेट, पीवीसी तार, जो कि आपका यहाँ पे मानक भी दिया गया है, पीवीसी तार के टुकड़े, TPI fuse box, DPIC fuse box तथा सीढ़ी, जो कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सीढ़ी इसलिए प्रयोग किया जा रहा है क्योंकि आपको लो टेंशन तार पे आपको यहाँ पर लगाना है, तो आपको जब पोल पर चढ़ना होगा तो सीढ़ी के सहायता से आप लोग चढ़ेंगे। तो आप लोग यहाँ पर आपका आवश्यक सामग्री और उपकरण हो गया। इसके बाद आपका आता है कि practical के दौरान आपको कौन-कौन से सुरक्षा और सावधानियां को अपनाना है, यानी सेफ्टी प्रिकॉशंस इंस्ट्रक्शंस। आपको यहाँ पर सुरक्षा सावधानियां निर्देश को आपको लिखना है, जो कि practical को करने के दौरान कौन-कौन से सावधानियां को अपनाया जाता है। तो आपका यहाँ पर पहला में दिया गया है लो टेंशन एलटी लाइन से बस बार व बस युग्मक उपयुक्त स्थान पर संयोजित करें। दूसरा है संयोजन को करने से पहले पावर सप्लाई अवश्य ऑफ कर दें। और आपका तीसरा है बस बार से लो टेंशन लाइन के तारों को सोल्डर कर दें। चौथा है तारों को नंगे हाथों से स्पर्श करने से बचें। पांचवा है कार्योपरांत समस्त संयोजनों को पुनः जांच कर उनकी क्षमता और सुनिश्चित कर लें। तो फ्रेंड्स ये आप लोगों का हो गया निर्देश सावधानियां। इसके बाद आप लोग practical को किस प्रकार करते हैं, सेम फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पॉइंट दे देकर यहाँ पर लिख देना है कार्य विधि। आप लोग फ्रेंड्स ये हेडिंग को भूलना नहीं है, आपको हेडिंग डालते हुए लिखना है। तो आपका कार्य विधि यहाँ पर आ गया, जिसे आप लोग इंग्लिश में वर्किंग मेथड बोलते हैं। तो आपका यहाँ पर पॉइंट दिया गया है वन, सर्वप्रथम लो टेंशन एलटी लाइन के संयोजन टीपीआईसी मेन स्विच से करते हैं। और दूसरा है तदुपरांत मेन स्विच से कंड्यूट पाइप के द्वारा बस बार तथा बस युग्मक के एक ओर संयोजन करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आपको कार्यविधि लिखने के उपरांत आपको ये फिगर ड्रॉ कर देना है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एक, जो कि आपके एग्जाम में आएगा, तो आप लोग इसे समझ जाइएगा और इसे फटाक से अपने एग्जाम में बना दीजिएगा और आपको नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद आपका यहाँ पर तीसरा दिया गया है जो कि कार्यविधि का पॉइंट, अब बस बार में लगे वेंटिलेशन से टीपीआईसी फ्यूज बॉक्स का संयोजन करते हैं। और चौथा है इसके बाद प्लायर व स्पैनर की सहायता से बस युग्मक को लो टेंशन एलटी लाइन पर संयोजित करते हैं।
और पांचवा है अंत में बस बार से लाइट के लिए टीपी फ्यूज बॉक्स लगाते हैं। और छठवां है कार्योपरांत संयोजित दोनों लाइन अवयवों की कार्य क्षमता सुनिश्चित कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप लोगों का जो था उद्देश्य और आप लोगों का था परिचय और आप लोगों का था आवश्यक आवश्यक सामग्री एवं उपकरण, सुरक्षा सावधानियाँ, इसके बाद आपका कार्यविधि, ये सब फ्रेंड्स आप लोगों का हो गया। जैसे फ्रेंड्स आप लोग किसी एग्जाम को देते हैं तो पहले आपका एग्जाम होता है, इसके बाद आप लोगों का रिजल्ट आता है, जिसे आप लोग परिणाम बोलते हैं। तो आप लोगों का ये जो practical है हो गया, आप लोगों ने कर दिया। अब इसके बाद आप लोगों का जो परिणाम आएगा रिजल्ट, वो भी आपको यहाँ पर लिखना है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे दिया गया रिजल्ट परिणाम, लो टेंशन एलटी लाइन पर सफलतापूर्वक बस बार व बस युग्मक को लगाया गया। ऐसे ही फ्रेंड्स आपको अपने एग्जाम में practical करना है। और फ्रेंड्स आपको ये सब हेडिंग लिखने के बाद, यानी आपको practical करने के बाद आपको यहाँ पर यही फिगर को बना देना है। यानी फ्रेंड्स आपका जो हेडिंग है सबसे पहले आप लोग उद्देश्य लिखेंगे, फिर परिचय, फिर आवश्यक उपकरण एवं सामग्री, फिर सावधानियां एवं निर्देश, इसके बाद कार्यविधि। ये सब लिखने के बाद आपका परिणाम आएगा और परिणाम के बाद आपको नीचे ही एक फिगर बना देना है। जैसे आप लोग practical करते हैं वैसे ही आपको practical का कनेक्शन यहाँ पर कर देना है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप लोगों को practical भी समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आप लोग मेरे वीडियो को एक लाइक कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें।